नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आकाश कुमार और आप देख रहे हैं आपका अपना यूट्यूब चैनल Cric Akash. आप सबका बहुत बहुत स्वागत है एक बार फिर से आपके अपने यूट्यूब चैनल में। दोस्तों, टीम इंडिया इन दिनों ऑस्ट्रेलिया के दौरे पर है। T20 सीरीज़ के बाद अब दोनों देशों के बीच 6 दिसंबर से टेस्ट सीरीज़ का आगाज होने जा रहा है। लेकिन टेस्ट सीरीज़ के शुरू होने से पहले भारतीय टीम को बड़ा झटका लगा है। इनफॉर्म बल्लेबाज और ओपनर पृथ्वी शॉ घायल हो गए हैं। जानकारी के मुताबिक सिडनी में ऑस्ट्रेलिया इलेवन के खिलाफ खेले जा रहे अभ्यास मैच के तीसरे दिन ओपनर पृथ्वी शॉ घायल हो गए हैं। बीसीसीआई ने ट्वीट कर इस बात की जानकारी दी है। बीसीसीआई ने ट्वीट किया है कि चोटिल होने के कारण पृथ्वी शॉ ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ अपना पहला टेस्ट मैच नहीं खेल पाएंगे। बीसीसीआई ने शुक्रवार सुबह शॉ की चोट की रिपोर्ट जारी करते हुए कहा कि वह एडिलेड में ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ 6 दिसंबर से शुरू होने वाले पहले टेस्ट मैच का हिस्सा नहीं होंगे। इस चोट से ठीक होने के बाद वह रिहेबिलिटेशन में जाएंगे। ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ 6 दिसंबर से एडिलेड में चार टेस्ट मैचों की सीरीज का पहला मुकाबला खेला जाना है। ऐसे में पृथ्वी शॉ की चोटिल होने की खबर किसी भी लिहाज से भारत के लिए अच्छी नहीं है। आपको बता दें कि 19 साल के पृथ्वी शॉ, जिन्होंने बल्लेबाजी करते हुए छियासठ रनों की जोरदार पारी खेली थी, लेकिन फील्डिंग करते वक्त डीप मिड विकेट बाउंड्री पर कैच पकड़ने की कोशिश में चोटिल हो गए। उनकी बाईं एड़ी में चोट लगी है। दरअसल ऑस्ट्रेलियाई बल्लेबाज मैक्स ब्राइट ने ऊंचा शॉट खेला था, जिसे लपकने के लिए पृथ्वी शॉ ने पूरा जोर लगाया और खुद को बाउंड्री लाइन के अंदर रखने की कोशिश की। इस दौरान वह गिर पड़े। टीम फिजियो पैट्रिक फरहार्ट और एक अन्य के सहारे उन्हें उठाकर ले जाया गया और इसके बाद दर्द से कराह रहे पृथ्वी शॉ को स्कैन के लिए अस्पताल ले जाया गया। इससे पहले बीसीसीआई ने ट्वीट कर बताया था कि मेडिकल टीम पृथ्वी शॉ की चोट का आकलन कर रही है। तो दोस्तों, कहीं ना कहीं ये भारतीय टीम के लिए एक बड़ा झटका साबित हो सकता है। भारतीय टीम के पहले टेस्ट मैच के प्लेइंग इलेवन के बारे में आप लोग अपना ओपिनियन हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। और अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें और आगे ऐसे ही वीडियोस देखने के लिए जुड़े रहें Cric Akash के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद।